नमस्कार भक्तों, हर हर महादेव। सावन में क्यों नहीं बनाना चाहिए शारीरिक संबंध? सावन में क्यों शादीशुदा स्त्रियों को भेज दिया जाता है मायके? आयुर्वेद क्यों सलाह देता है शादीशुदा लोगों को अलग रहने की? जानेंगे आज के इस वीडियो में आखिर क्या है इसके पीछे का कारण। तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो वीडियो में पूरा बने रहिए और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि सावन का पवित्र महीना शुरू हो चुका है और ये भी सभी जानते हैं कि ये सावन माह भोलेनाथ को कितना प्रिय है। दोस्तों, सावन महीने में शिव जी की पूजा, उनकी उपासना का बड़ा ही महत्व बताया गया है। इस महीने में धर्म कर्म का बहुत महत्व है, मगर इसके अलावा इस महीने में खान पान और पूजा अर्चना के कड़े नियमों का भी पालन करना पड़ता है। इस महीने के दौरान आपको कुछ खास बातों का भी ध्यान रखना जरूरी बताया गया है। इस माह में शास्त्रों की और आयुर्वेद की माने तो इस माह में शारीरिक संबंध मनाने की मनाही होती है। खासकर देखा जाए तो नवविवाहित जोड़ों को, जी हाँ, नवविवाहित से मतलब जिनकी हाल ही में शादी हुई है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्यों सावन में शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए। तो इसके पीछे शास्त्रों का और आयुर्वेद का क्या मत है ये हम जानते हैं, मगर सबसे पहले बात करते हैं कि हमारे इसके लिए क्या कहते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद की माने तो सावन के महीने में मनुष्य के शरीर के अंदर रस का संचार बहुत अधिक होता है, जिससे उसके अंदर काम की भावना काफी बढ़ जाती है। साथ ही ये बात सभी जानते हैं कि सावन के महीने में जो मौसम होता है वो भी इसके अनुकूल होता है, जिससे नवविवाहितों के बीच अधिक शारीरिक संबंध बनाने से उनके स्वास्थ्य पर विपरीत असर पड़ सकता है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि सावन के महीने में जिन स्त्रियों की नई नई शादी हुई होती है वो सावन के महीने मायके चली जाती हैं या उनको भेज दिया जाता है या बुला लिया जाता है घर के बड़े बुजुर्गों द्वारा। मगर इसके पीछे का असल रीजन क्या है, क्या आपको पता है? नहीं तो हम आपको बताते हैं। दोस्तों, सावन के महीने में पुरुषों को ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए अपने शुक्र यानी बीज का संरक्षण करना चाहिए। दोस्तों, आयुर्वेद की माने तो आयुर्वेद में लिखा है कि इस महीने में गर्भ ठहरने से होने वाली संतान शारीरिक और मानसिक रूप से कमजोर हो सकती है। इसलिए ही हमारी भारतीय संस्कृति में पर्व त्योहार की ऐसी परंपरा बनाई गई है ताकि सावन के महीने में नवविवाहित स्त्रियां मायके रहें और पति ब्रह्मचर्य का पूर्ण पालन करें। मगर आजकल इन पुराने विचारों को कोई मानता नहीं है।
और लोग जानकारी के अभाव में भूल कर देते हैं। तो आपको बता दें कि अगर आप या आपकी पत्नी मायके नहीं जाती हैं तो फिर भी आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए इस महीने में। अब दोस्तों ये तो हो गया आयुर्वेद और मान्यता का पहलू। अब हम बात कर लेते हैं अपने धार्मिक पहलू के बारे में कि हमारे शास्त्र इस बारे में क्या कहते हैं। तो दोस्तों सावन का महीना पूर्ण रूप से शिव जी के लिए समर्पित है। इस महीने में लोग व्रत रहते हैं। सावन के महीने में सोमवार का, मंगला गौरी का, गुप्त शिवरात्रि का और समय समय पर भगवान शिव की पूजा उपासना करते हैं। और ऐसा माना भी जाता है कि इस महीने में शिव जी की सच्ची श्रद्धा से उपासना करने पर उनके भक्तों को पूर्ण कृपा प्राप्त होती है। मगर दोस्तों सावन के महीने में शारीरिक संबंध क्यों नहीं बनाने चाहिए, इसके पीछे का धार्मिक पहलू ये है कि सावन के महीने में भगवान शिव की पूजा के पीछे भी यही कारण है कि व्यक्ति अपने जीवन में काम की भावना पर विजय पा सके। जी हाँ दोस्तों, ये बात अगर आपको शायद ना पता हो कि भगवान शिव काम के शत्रु हैं, क्योंकि दोस्तों कामदेव ने सावन के महीने में ही भगवान शिव पर अपना काम बाण चलाया था और इससे क्रोधित होकर भगवान शिव ने कामदेव को भस्म कर दिया था। तो दोस्तों ये रहा इसके पीछे का धार्मिक कारण। अब बात करते हैं सावन के महीने के अलावा आपको किन दिनों में भी शारीरिक संबंध बनाने से बचना चाहिए। तो आपको बता दें कि शास्त्रों के अनुसार कुछ ऐसे दिन भी हैं दोस्तों जिस दिन पति पत्नी को किसी भी रूप में शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए। तो वो दिन कौन से हैं दोस्तों? तो वो हैं अमावस्या, पूर्णिमा, चतुर्थी, अष्टमी, रविवार, संक्रांति, संधिकाल, श्राद्ध पक्ष, नवरात्रि और श्रावण मास। और साथ में ऋतुकाल में भी स्त्री और पुरुष को एक दूसरे से दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इस नियम का पालन करने से घर में सुख, शांति और समृद्धि और आपसी प्रेम सहयोग बना रहता है। अगर आप इस नियम का पालन नहीं करते हैं तो इससे गृहक्लेश और धन की हानि के साथ ही व्यक्ति आकस्मिक घटनाओं को आमंत्रित कर लेता है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि बताई गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और साथ ही चैनल और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। हर हर महादेव।